हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है KNOWLEDGE PARK यूट्यूब चैनल पे। दोस्त, जो मैंने सीरीज चला रखी है जूनियर सुपर टेट के लिए, आज उसका ये चौबीसवां पार्ट है। इसके पहले मैंने तेईस पार्ट अपने चैनल पर अपलोड कर रखा है, आप प्लेलिस्ट में जाके उसको वॉच कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। निम्न में से किसकी इकाई न्यूटन मीटर नहीं है? तो फ्रेंड बताना है इनमें से न्यूटन मीटर किसकी इकाई नहीं है। तो फ्रेंड बल की जो इकाई होती है वो होती है न्यूटन, या तो अगर सीजीएस में बात की जाए तो होती है डाइन। बाकी गतीज ऊर्जा, कार्य और ऊर्जा सभी की इकाई क्या होती है? न्यूटन मीटर। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड अगर आपसे पूछा जाए एसआई मात्रक क्या होता है बल का, तो होता है न्यूटन। अगर सीजीएस मात्रक पूछा जाए तो होता है डाइन। और फ्रेंड वन न्यूटन बराबर होता है टेन के पावर फाइव डाइन के। ठीक है, ten to the power five dyne के बराबर होता है वन न्यूटन। अगला प्रश्न पे आते हैं, युक्त कोशी एवं दलन लग्न पुंकेसर पाए जाते हैं, इनमें से बताना है किसमें ये पाया जाता है। तो फ्रेंड ये पाया जाता है कंपोसिटी में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, कैप्सूल का आवरण बना होता है। तो फ्रेंड कैप्सूल का जो आवरण बना होता है वो होता है स्टार्च का। ठीक है, बकर बहुत सारे लोग कंफ्यूज होकर के सेलुलोज लगा देंगे। फ्रेंड कैप्सूल का जो आवरण बना होता है वो होता है स्टार्च का। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोलिथ का अणु सूत्र क्या होगा? तो फ्रेंड बताना है हाइड्रोलिथ का अणु सूत्र इसमें से क्या होगा। तो फ्रेंड ये होगा सी ए एच टू। ठीक है, सी सी ए एच टू जो होगा हाइड्रोलिथ अणु का सूत्र होगा। अगला प्रश्न हमारा है, आर्क्यूरेट्रिक्स जो है वो क्या है? तो फ्रेंड ये है हमारे जुरासिक युग के पुरातन पक्षी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, विषैले सांपों में विष ग्रंथियां परिवर्तित हो जाती हैं। तो फ्रेंड विषैले सांपों में जो विष ग्रंथियां वो हो जाती हैं लार में, लार ग्रंथियों में परिवर्तित हो जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा यहाँ पर। अगला प्रश्न हमारा है, पेब्रिन निम्न में से किसका एक रोग है? तो फ्रेंड पेब्रिन जो है एक रेशम के कीट का एक रोग है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, सारे कंप्यूटर में लागू होती है। तो फ्रेंड जितने भी कंप्यूटर होते हैं उसमें सभी में मशीन लैंग्वेज लागू होती है। ठीक है, और कंप्यूटर हमारा जीरो और वन का ही लैंग्वेज समझता है। अगला हमारा क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है। तो फ्रेंड हमारा जो रक्त है वो लाल हीमोग्लोबिन के कारण दिखाई देता है, और हीमोग्लोबिन में जो तत्व पाया जाता है वो होता है लोहा। ठीक है, आयरन पाया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, गुरुत्वीय बल और वैद्युत चुंबकीय बलों में डिफरेंस क्या है, इनमें से बताना है क्या डिफरेंस होता है। तो फ्रेंड गुरुत्वीय बल जो होता है वो केवल आकर्षी बल होता है, केवल अट्रैक्शन करता है, जबकि चुंबकीय बल क्या होते हैं, आकर्षी और प्रतिकर्षी दोनों होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट हमारा है वायरस जनित रोग इनमें से कौन सा है। तो फ्रेंड बताना है इनमें से वायरस जनित रोग कौन सा है। तो फ्रेंड पोलियो जो है एक वायरस जनित रोग है, बाकी जो हैजा है वो एक जीवाणु जनित रोग है जो होता है वाइब्रियो कॉलेरी के नामक जीवाणु से होता है। बात की जाए कुष्ठ रोग की तो फ्रेंड ये होता है माइकोबैक्टीरियम लेप्री नामक जीवाणु से ये होता है कुष्ठ रोग। और फ्रेंड प्लेग की बात की जाए तो फ्रेंड ये भी एक जीवाणु जनित रोग है, ये संसार की सबसे पुरानी महामारियों में से एक है जिसको हम ब्लैक डेथ के नाम से भी जानते हैं। और ये किस जीवाणु की वजह से होता है, तो फ्रेंड ये होता है पास्चुरेला पेस्टिस नामक जीवाणु की वजह से होता है प्लेग। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा, पोलियो एक वायरस जनित रोग है। बाकी ऊपर जित तीनों जितने हैं वो सभी क्या है, जीवाणु जनित रोग है। अगला क्वेश्चन है, सम न्यूट्रॉनिक होते हैं, इनमें से बताना है सम न्यूट्रॉनिक कौन से होते हैं। तो फ्रेंड परमाणु क्रमांक तथा परमाणु भार भिन्न किंतु न्यूट्रॉन की संख्या जो होती है वो इक्वल होती है सम न्यूट्रॉनिक में। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट हमारा है लाइसोसोम में पाई जाने वाली वह एंजाइम जिसमें जीव द्रव्य को घुला देने या नष्ट कर देने की क्षमता होती है कहलाती है। तो फ्रेंड कौन सी क्षमता है इसमें जो कहलाती है? Option number D hydrolysin enzyme. ठीक है, हाइड्रोलाइटिन एंजाइम किसमें पाया जाता है फ्रेंड? तो ये पाया जाता है लाइसोसोम में। नेक्स्ट हमारा है वंशागति के नियमों के अध्ययन को कहते हैं। तो फ्रेंड कहते हैं इसको हम आनुवांशिकी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा ऊतक का उदाहरण है? तो फ्रेंड बताना है इसमें से ऊतक का उदाहरण कौन सा है। तो फ्रेंड रक्त जो हमारा है एक कनेक्टिव टिश्यू है, ठीक है, संयोजी ऊतक है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर आता है सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण कौन करता है? तो फ्रेंड ये करता है हरे पौधे। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, एमरी कहलाता है। फ्रेंड एमरी जो होता है एक अशुद्ध एलुमिना को हम बोलते हैं। और एलुमिना क्या होता है ये फ्रेंड, ये एल्यूमिनियम का ओर है, ठीक है, जिसका फॉर्मूला होता है A L two O three.
नेक्स्ट हमारा वर्णांधता वाले व्यक्ति को लाल रंग दिखाई देगा। तो फ्रेंड जिसको कलर ब्लाइंडनेस होती है उसको लाल रंग कैसा दिखाई देगा? तो फ्रेंड ये दिखाई देगा हरा। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, किसी आवेशित चालक का संपूर्ण आवेश उसके कहाँ पर लाई करता है फ्रेंड? तो वो ये लाई करता है उसके बाहरी पृष्ठ पर। आवेशित चालक को जो संपूर्ण आवेश होता है वो क्या करता है? बाहर लाई करता है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पर ट्वेंटी क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। आपको ये फ्रेंड वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.